Hey guys, what's up? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे, मेरा नाम है किरन तो I guess आप सभी लोग नूटिस करी पा रहे होंगे कि जब से ये unlock phase शुरू हुआ है काफी जादा हलचल होना शुरू हो चुगी है स्मार्टफोन का market भी एकदम track पर आ चुका है June के मन्त में काफी सारे स्मार्टफोन लाँच हुए कुछ अच्छे हुए है तो काफी सारे कुछ बुरे स्मार्टफोन भी लाँच हुए बट खुशी की बाद ये है कि at least स्मार्टफोन लाँच तो हो रहे है बट डोन्ट वरी जुलाई के मन्थ में काफी कमाल के काफी सारे स्मार्टफोन लाँच होंगे बट आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगे कि जुलाई के मन्थ में कौन से वो स्मार्टफोन होने वाले है जो अंडर रुपीज 20,000 की प्राइस में लाँच होंगे क्योंकि आप में से ज्यादा तर लोग 20,000 की प्राइस के आसपास ही स्मार्टफोन लेना पसंद करते हैं तो आज का वीडियो इसी पर होने वाला है तो बिड़ा बिड़ाइस के शुरू करते है आज के इस वीडियो को तो जो सबसे पहला स्मार्टफोन है वो आ रहा है Poco की तरफ से Poco M2 Pro इस फोन को अल्रेडी Poco थोड़ा बहुत यहां इधर उधर मतलब अपने ही ट्विटर हैंडल पर टीज करना शुरू कर चुका है और वैसे इस फोन यह रूमर्स काफी पहले से निकल के आना शुरू हो चुक है शाहुमी की प्रोड़क लिस्टिंग साइट पर यह स्मार्टफोन एक बार स्पॉट किया गया था फीचर्स होने वाले है इस फोन के अंदर यह तो नहीं निकल के आया है लेकिन हाँ जो कुछ रूमर्स निकल के आया है उसके अकॉर्डिंग अगर बताऊं तो स्नाप्रेगल 720G चिपसेट होने वाले है फोन के लुक्स बताये जा रहे हैं कि Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9 Pro Max उस तरह का लुक होगा फोन का इनफेक्ट जो फीचर्स है ना यार वो भी Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9 Pro Max से मिलते जुलते से ही होने वाले तो आप एक तरीके से लगा के चल सकते हो कि फोन का जो प्राइस है वो भी इसी के अराउंड होने वाला है 14, 15, 16, 1000 तक की प्राइस में ये स्मार्टफोन हमें देखने को मिलेगा इस बार Motorola ने वाकई में काफी ज़्यादा सप्राइस कर दिया है जिस तरह से Motorola One Fusion Plus लाउंच हो है जिस प्राइस में जिन फीचर्स के साथ लाउंच हो है वो वाकई में काविले तारीफ है Motorola की तरफ से at least बढ़ हाँ इसका एक छोटा वर्जन इसका एक लाइटर वर्जन Motorola One Fusion हम लोगों को जुलाई के मन्त में देखने को मिल सकते है अब इतक जो निकल के आ रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर बताओं तो Snapdragon 710 चिपसेट बताया जा रहा है HD plus display होगी इन ही तो features को consider करके भी अगर बोला जाया ना तो definitely phone एक budget price का होगा 10-12,000 तक की price में हमें देखने को मिल सकते है और Motorola आजकल जिस तरह का काम करना शुरू कर दिया है pricing के हिसाब से उमीदे तो है कि Motorola इस phone को भी एक अच्छे खासे price में launch कर दे है बढ़ हाँ अगर आप भी कुछ इसी से रखे phone का wait करे हो तो definitely इसको आप consider जरूर से कर सकते हो खेर अभी अगर आगे बढ़ा जाया और बात कीज़े अगले smartphones के बारे में तो कुछ smartphones Redmi की तरफ से धी देखने को मिलेंगे जुलाई के मन्त में कुछ का मतलब यह है कि 2-3 smartphones launch हो सकते है वैसे तो इन सभी phones का जो मैं आपको बताने वाली हो social media पर काफी hype चला हुआ है सारे ही phones बोले जा रहे हैं कि जुलाई के मन्त में देखने को मिल सकते है पहला smartphone हो सकता है Redmi Note 9 काफी सारी बाहर की countries में launch हो चुका है Mediatek का Helio G85 chipset के साथ आता है इसके अलावा जो features है वो Redmi Note 9 Pro की तरह ही मिलते जुलते से लुक भी कुछ वैसा सा ही है तो हाँ यह एक phone है जो हमें जुलाई के मन्त में देखने को मिल सकता है इनके अलावा Redmi 9 सीरीज में 2 smartphone आजकल काफी जादा hype में आ चुके है Redmi 9 and Redmi 9 है and honestly बताऊं तो phone के सारे features भी निकल के आ चुके है मैंने इसी वज़े से एक detail में दोनों phone के उपर वीडियो बना दिया है अगर आपने नहीं देखा है तो आप जाके check out कर सकते हो फिर भी उपर उपर से बताऊं तो Redmi 9 हम लोगों को G80 chipset के साथ देखने को मिलने वाला है price कुछ 10 से 12,000 के करीब होने चाहिए मेरे recording तो बागी हाँ अगर आप इस segment के किसी phone का wait कर रहे हो तो definitely आप इसको भी अपने option में रख सकते हो और इसका भी wait कर सकते हो वैसे I guess आप सब भी लोग काफी अच्छे से aware होंगे हमारी country में जो कुछ भी चल रहा है इंडिया चाइना के वीज में जो भी situation अभी चल रही है काफी लोग है जो अब Chinese product को boycott करना शुरू कर दिये in fact Chinese smartphone भी नहीं purchase कर रहे हैं चाह रहे हैं कि हम non Chinese या फिर Indian smartphone ही purchase करें Indian companies के smartphone अभी फिलहाल तो मिलना बहुत ही मुझके लिए लेकिन हाँ Micromax जो की एक Indian company है smartphone की इनकी तरफ से काफी सारे हिंट्स पता लग रहे हैं कि यह आने वाले टाइम पर most probably जुलाई के मन्त में अपने तीन smartphones launch कर सकते हैं जी हाँ तीन officially announce नहीं हुआ है इनके tutor handle पर काफी सारी ऐसी activities हो रहे है जहां से ऐसे कुछ hints पता लग रहे है अगर सही price में around ऐसा कहा जा रहा है कि 10-12,000 की price में phone launch करेगा Micromax अगर सही price में सही features लाके दे देते हैं तो मेरे हिसाब से Micromax के लिए काफी crucial time होने वाला है कि वो अपना अच्छा खासा नाम जमा सकते हैं अपनी ही country में smartphone market में और मैं actually में काफी proud feel करूँगी अगर मैं Micromax का कोई phone unbox करती हूँ तो बढ़ हां important चीज ये है कि अच्छे price में अच्छे features लाके दे कोई भी आप में से अगर Indian company के smartphone का wait कर रहे हैं तो definitely आप लोग Micromax का wait कर सकते हैं कि किस तरह के phone लेके आते हैं वैसे अभी जो अगले smartphone में आप लोगों को बताने जा रही हूँ यार मैं ये बोलूँगी कि obviously ये phone 20,000 तकी price में आपको नहीं देखने को मिलेगा क्योंकि phone आ रहा है OnePlus की तरह से OnePlus Z या फिर OnePlus Nord आप लोग बोल लो ये phone हम लोगों करीबन कुछ 25,000 तकी price में देखने को मिलेगा इसलिए include कर रही हूँ ये phone को में क्योंकि ये OnePlus as a brand को देखते हुए एक अच्छे खासे affordable price में इसको लाने की कोशिश की जा रही है phone में features भी काफी अच्छे होने वाले है Snapdragon 765 G chipset बताया जा रहा है quad camera setup होने वाला है और price बताई जा रही ही 25,000 के आसपास जो के सुनके मैं अभीत किलाल तो काफी जादा curious हो इस phone को देखने के लिए बागी कहा जा रहा है कि July में ये 10 July के आसपास ये phone launch हो सकता है अभी तक official launch rate निकल के नहीं आई है बट हाँ इसके अलावा काफी सारे features निकल के आगे है जिसके बारे में मैं actually मैं पूरा एक detailed वीडियो बना चुकी हूँ अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका भी link मैं नीचे description मैं देदूँगी आप जाके जरूर से check out कर सकते हो बाकी अभी इन सब के अलावा जो कुछ smartphone में आप लोगों के बताने जा रही हो इनका अभी है confirm तो नहीं बोल सकती हो बढ़ हाँ काफ़ strong hints इनके बारे में भी निकल के आ रहे हैं कि ये phone भी launch हो सकते है एक phone तो definitely Realme की तरफ से हमें देखने को मिलेगा क्योंकि Realme एक ऐसा brand है जो कि हर महीने अपने smartphone launch करता है अभी कुछ ही time पहले एक Realme की तरफ से एक smartphone spot किया गया है जिसके अंदर quad camera setup बताया जा रहा है बोला जा रहा है वो Realme X3 Pro होने वाला है तो हो सकता है Realme की तरफ से Realme X3 Pro launch हो जाए या फिर कुछ time पहले से Realme के Narzo Series के gaming smartphone के भी काफी कुछ rumors वगेरा निकल के आ रहे है तो Realme की तरफ से एक Narzo Series का phone भी launch हो सकता है I don't know बढ़ हाँ इन दोनम से एक phone तो definitely देखने को मिल सकता है बाकि Samsung Galaxy M41 इसके कुछ time पहले काफी strong rumors निकल के आ रहे थे बोला जा रहा था कि ये phone launch होगा OLED display के साथ although अभी ऐसा कहा जा रहा है कि Samsung Galaxy M41 नहीं आएगा क्योंकि जो OLED display उन्होंने दूसरी company से source कर रहे थे वो शायद आप नहीं करेंगे तो M41 शायद ना देखने को मिले बढ़ हाँ M Series में M41 ना सही तो शायद M51 देखने को मिल सकता है या फिर हो सकता है M41 ही आ जाए I don't know बढ़ हाँ Samsung Galaxy M Series का भी कोई एक स्मार्टफोन हम लोगों को जुलाई के मन्द में देखने को मिल सकता है बढ़ I hope कि ये जो कुछ भी phones मैंने आप लोगों को बता है आपको सुनके interesting लगा होगा ये वीडियो काफि कुछ help मिलिया होगा आने वाले स्मार्टफोन के बारे में अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है किसी भी वे में अगर useful लगा है तो इस वीडियो को like जरूर से करिएगा बागी मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में है